जब हम लोग देश और खासकर उत्तर प्रदेश की राजनीति की बात करते हैं, और मुझे लगता है कि मुलायम सिंह यादव और मुलायम सिंह यादव परिवार के बारे में बात ना करें ये संभव ही नहीं है। केंद्र की राजनीति में एक लंबे समय तक कद्दावर नेता रहे हैं और आप देखिए उत्तर प्रदेश में भी ये आप देखिए कितने तीन बार मुख्यमंत्री रहे हैं और उसके बाद इनके बेटे मुख्यमंत्री रहे हैं अखिलेश यादव, और अभी वर्तमान में ये लोकसभा सदस्य भी हैं। तो आज हम लोग मुलायम सिंह यादव के बारे में बात करेंगे और आप में से बहुत सारे लोग इन्हें पसंद भी करते होंगे, बहुत सारे लोग इनकी आलोचना भी करते होंगे। आलोचना करने के भी कुछ कारण हैं, कुछ विवाद इनसे जुड़े हुए हैं, उन विवादों पर भी हम लोग बात करेंगे, इनका पारिवारिक बैकग्राउंड भी देखेंगे, इनकी शिक्षा भी देखेंगे और जो इनका राजनीतिक सफर है उस पर भी हम लोग बात करेंगे। आप लोग स्क्रीन पर इन्हें देख भी रहे हैं और ये देख रहे होंगे मुलायम सिंह यादव हैं और अखिलेश यादव देख रहे हैं। और आप देखिए कि अगर हम लोग इनकी पहली पत्नी की बात करें मालती देवी, तो आप देख रहे होंगे, और जिनके बेटे हैं अखिलेश यादव, और इन्होंने दूसरी शादी की थी साधना गुप्ता से, और जिनके बेटे हैं प्रतीक यादव। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये आप देखिए मुलायम सिंह यादव, ये साधना गुप्ता, ये प्रतीक यादव, और ये यहाँ इनके भाई शिवपाल यादव देखने को मिल रहे होंगे। ये आप देखिए अखिलेश यादव का परिवार है, इनकी दो बेटियां, इनका बेटा और इनकी पत्नी डिम्पल यादव, और इनका संबंध उत्तर प्रदेश से है। और उत्तर प्रदेश वैसे भी आप जानते हैं कि राजनीति की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है। राजनीति की दृष्टि से महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि आप देखिए विधानसभा में चार सौ तीन सीटें हैं, विधान परिषद में सौ सीटें हैं, राज्यसभा में इकतीस सीटें देखने को मिलेंगी, लोकसभा में अस्सी सीटें देखने को मिलेंगी। और ऐसा कहा जाता है कि जो दिल्ली की गद्दी है ना, इसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है। और आप लोग अभी तक प्रधानमंत्रियों की सूची उठा के देखेंगे ना, तो अधिकतर प्रधानमंत्री आपके उत्तर प्रदेश से ही निकल के आए हुए हैं। मुलायम सिंह यादव का पूरा नाम मुलायम सिंह यादव आप लोग लिखते हैं और इनका उपनाम है नेताजी, और एक समय में ये पहलवान भी रहे हैं, पहलवानी भी की है। बाईस नवंबर उन्नीस सौ उनतालीस में सैफई इटावा उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। और उस समय आपको मालूम होगा कि हम लोग अंग्रेजों के अधीन थे। उन्नीस सौ उनतालीस में पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमें आज़ादी मिली थी।
इनके पिता का नाम अगर आप लोग देख, सुघड़ सिंह यादव इनके पिता, माता का नाम श्रीमती मूर्ति देवी और जीवन साथी मालती देवी और साधना गुप्ता। और बच्चों में जैसा बताया कि अखिलेश यादव पॉलिटिशियन है, राजनेता हैं और इनके प्रतीक यादव बेटे हैं, यानी कि व्यवसायी हैं इनके। और इनके भाइयों में देखें तो शिवपाल सिंह यादव, रामगोपाल यादव, अभय राम सिंह यादव, राजपाल सिंह यादव, रतन सिंह यादव। इनकी बहन कमला देवी यादव। और इनकी शिक्षा की बात करें तो के के कॉलेज इटावा उत्तर प्रदेश से इन्होंने शिक्षा ली है और ए के कॉलेज शिकोहाबाद उत्तर प्रदेश से भी पढ़ाई की हुई है और बी आर कॉलेज आगरा विश्वविद्यालय से भी इन्होंने शिक्षा प्राप्त की हुई है। और बीए किया हुआ है राजनीति शास्त्र से और एमए किया हुआ है राजनीति शास्त्र शास्त्र से। और इसीलिए आप देखते हैं कि राजनीति के मजे हुए खिलाड़ी भी इन्हें कहते हैं आप लोग। इनकी रुचि की बात करें तो कुश्ती करना, पुस्तकें पढ़ना, संगीत सुनना, लोक नृत्य कर देखना इनका रुचि है। और पसंदीदा राजनेता राम मनोहर लोहिया और इनकी जो समाजवादी पार्टी है ना, उसकी विचारधारा भी ये कहते हैं कि राम मनोहर लोहिया की विचारधारा है। समाजवादी पार्टी से जुड़े हैं अभी वर्तमान में। इनकी राजनीतिक यात्रा देखें तो आप देखेंगे उन्नीस सौ सड़सठ में वह उत्तर प्रदेश विधानसभा के सदस्य चुने गए थे। और आप देखते हैं कि विधायक बनने के लिए उम्र 25 साल होनी चाहिए कम से कम। और आप देखिए कि इसमें अधिकतम उम्र कोई नहीं रखी गई है और विधायकों का चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो आपका भी वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप भी वोट डालने जाते होंगे। फिर 1977 में वह पहली बार उत्तर प्रदेश के राज्य मंत्री बने थे। 1980 में वह लोक दल के अध्यक्ष बने थे, पहले लोक दल से भी जुड़े रहे। उन्नीस सौ बयासी से उन्नीस सौ पंचासी तक उन्होंने उत्तर प्रदेश विधान परिषद में विपक्ष के नेता के रूप में भी काम किया है। और उन्नीस सौ नवासी में वह पहली बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का पद संभाला। 1990 में वह चंद्रशेखर की पार्टी जनता दल समाजवादी में शामिल हो जाते हैं और उन्नीस सौ बानवे में उन्होंने समाजवादी पार्टी सोशलिस्ट की स्थापना की, जो वर्तमान में आप देखते हैं कि चुनाव चिन्ह इसका क्या है, साइकिल है। उन्नीस सौ तिरानवे में वह दूसरी बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे और उन्नीस सौ छियानवे में वह मैनपुरी क्षेत्र से ग्यारहवीं लोकसभा के सदस्य चुने गए थे। और लोकसभा सदस्य की बात बनने की होती है तो इसमें भी कम से कम उम्र रखी गई है 25 साल और इनका चुनाव भी डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है, मतदाताओं के द्वारा होता है। उन्नीस सौ निन्यानवे में वह संयुक्त मोर्चा गठबंधन सरकार के अंतर्गत भारत के रक्षा मंत्री भी बने थे और रक्षा मंत्री के रूप में इनकी तारीफ भी की जाती है। उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्होंने दो लोकसभा सीटों संभल और कन्नौज से चुनाव लड़ा और दोनों ही सीटें जीती। तो आप समझ सकते हैं कि एक सीट नहीं, आजकल नेता आप देखते हैं दो सीटों से चुनाव लड़ते हैं और हार भी जाते हैं दोनों सीटें, लेकिन आप देखिए इन्होंने दो सीटें चुनी और दोनों से चुनाव जीते। लेकिन क्या रहता है कि अगर दो सीटों से चुनाव जीत जाते हैं तो आगे एक सीट खाली करनी होती है, एक सीट आप लोग रख सकते हैं।
2003 में वह तीसरी बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री चीफ मिनिस्टर बने और 2004 में उन्होंने उन्नीस एक लाख तिरासी हजार आठ सौ निन्यानवे वोटों के अंतर से गन्नौर विधानसभा सीट से चुनाव की जीत दर्ज की थी, जो अभी तक की सबसे बड़ी जीत का रिकॉर्ड माना जाता है। और ये आप देखिए कि विधायकी में एक बड़ी जीत होती, एक लाख तिरासी हजार आठ सौ निन्यानवे मत वोट से जीतना, ठीक है। और 2004 में उन्होंने मैनपुरी क्षेत्र से लोकसभा चुनाव जीता। फिर आप देखें 2014 में भी उन्होंने 16वीं लोकसभा चुनाव के दौरान दो सीटों आजमगढ़ मैनपुरी से चुनाव लड़ा और दोनों ही सीटें जीत पर जीत दर्ज की। और ये 2014 आप देखिए वो साल था जब मोदी की और आप देखिए कि बीजेपी की काफ़ी लहर चल रही थी, बड़े-बड़े दिग्गज चुनाव हार जा रहे थे और उस समय अपनी सीट निकालना एक बड़ी बात होती है। 2019 में लोकसभा सीट मैनपुरी से इन्होंने चुनाव लड़ा और इन्होंने जीत भी हासिल की और आप देखिए अभी लोकसभा सदस्य हैं। इनसे जो आप देखिए विवाद जुड़े हुए हैं, एक तो आप देखते हैं अयोध्या गोलीकांड, विश्व हिंदू परिषद आप देखते हैं ना, बीएचपी जिसे कहते हैं, 1964 में इसकी स्थापना हुई थी। इसने आप देखिए 30 अक्टूबर 1990 को लाखों कारसेवक अयोध्या में इकट्ठे हुए थे और उनका उद्देश्य था कि जो विवादित स्थल पर मस्जिद को तोड़कर मंदिर का निर्माण करना था, राम मंदिर जो आप देखते हैं ना, उसी की बात हो रही है। बाबरी मस्जिद आपने देखा होगा, विवाद हजारों साल से चला आ रहा है, आप देखिए अभी जाकर निपटारा हुआ। जब हजारों संख्या, हजारों की संख्या में लोग विवादित स्थल के पास की एक गली में इकट्ठा हुए, उसी वक्त सामने से पुलिस और सुरक्षा बलों ने गोली चला दी और इसमें कई लोगों की डेथ भी हुई थी, कई लोग मारे गए थे भगदड़ से भी और घायल भी हुए। हालाँकि मौतों के आंकड़े कभी स्पष्ट नहीं हुए। और यूपी के तत्कालीन मुख्यमंत्री उस समय मुलायम सिंह यादव की सरकार थी और वो मुख्यमंत्री थे, इसलिए आप देखिए इसका आरोप भी इन पर लगता है। और कारसेवकों पर पुलिस की गोलीबारी के मामले में रिपब्लिक भारत चैनल ने अपने लॉन्च होने के पहले ही दिन बड़े खुलासे का दावा किया था और चैनल ने अपने स्टिंग में एक तत्कालिक अधिकारी से बात की थी और राम जन्मभूमि थाने के तत्कालिक एस एच ओ वीर बहादुर सिंह ने बताया कि कारसेवकों की मौत का आंकड़ा जो आंकड़ा बताया गया था उससे ज्यादा कारसेवकों की मौत हुई थी। और 2012 में आपने देखा होगा दिल्ली में एक गैंग रेप हुआ था। इसकी घटना के बाद मुलायम सिंह यादव ने एक विवादास्पद बयान भी दिया था। इसमें कहा था लड़के हैं गलती हो जाती है, इसको लेकर भी इन्हें काफी आलोचना सहनी पड़ी थी। फिर आप देखेंगे एक और बलात्कार मामले के दौरान मुलायम सिंह यादव ने एक बार फिर से विवादास्पद बयान दिया था, जिसमें संयुक्त राष्ट्र महासचिव वान मून ने जवाब दिया था कि हम खारिज करते हैं उनके बयानों को और इसे विध्वंस रवैये के लिए हम लड़कों को ही जिम्मेदार मानते हैं। यूएन की बात हो रही है, संयुक्त राष्ट्र की बात हो रही है, तो आप सभी जानते हैं कि एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है यूनाइटेड नेशंस, 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी और आप देखेंगे कि न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा।
फिर आप देखेंगे 2014 में उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर दंगे हुए थे और उसकी आग अभी शांत नहीं हुई थी कि मुलायम सिंह यादव ने एक सामूहिक कार्यक्रम का आयोजन किया था और जिसके कारण मुलायम सिंह यादव को मीडिया में कड़ी आलोचनाओं का सामना भी करना पड़ा था। और 2015 में उत्तर प्रदेश देश के स्थित कुल पहर अदालत न्यायिक मजिस्ट्रेट ने मुलायम सिंह यादव के खिलाफ समन भेजते हुए बुलाया और जिसमें मुलायम सिंह यादव के द्वारा सामूहिक बलात्कारों को अव्यवहारिक बत-, बताया गया था। तो ये शॉर्ट Biography है किसकी? मुलायम सिंह यादव की। और देखिए हम लोग कोई बाबा बाबा तो है नहीं है कि भविष्य बता दें किसी का, तो इसका सबसे अच्छा बा-, अच्छी सी बात यही रहती है कि आप लोग अभी तक की हम लोग Biography कवर कर लेते हैं, आगे किस पद पर ये पहुंचते हैं, क्या करते हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा और भविष्य करता नहीं है। तो इसलिए आप लोग न्यूज़पेपर फॉलो करते रहा करिएगा। और वैसे भी आज तो, आजकल तो मुझे लगता है कि हर किसी के पास स्मार्टफोन है, तो सोशल मीडिया पर एक्टिव है, तो वो जानकारी इकट्ठी करता रहता है जिस भी नेता के बारे में जानना होता है। चलिए और किसी के बारे में बात करनी हो तो आप लोग नाम बता सकते हैं। और वैसे आप देखते हैं जो चर्चा में रहता है उसके बारे में हम लोग बात करते रहते हैं, उसके बारे में जानते रहते हैं।